सभी को नमस्कार। आज बहनों को, भाइयों को खास टोटका बताते हैं। अगर किसी का पिता, भाई, पति गलत चुंगल में फंस गया हो और उनकी बहन, भाभी, माता, अन्य कोई भी परेशान हो तो ये खास टोटका कर सकती हैं। पर ये करना है खुद पत्नी को। आप ये टोटका दूसरी बहनों को बताकर उनकी सहायता कर सकते हैं। पति को फिर से अपना बनाने के लिए अगर आपका पति किसी दूसरी स्त्री के चुंगल में फंस गया हो, यदि पति किसी अन्य स्त्री के चक्कर में पड़ जाने के कारण अपनी पत्नी से विमुख रहने लगे, यानी कि पत्नी को मान सम्मान वो पहले जैसा प्रेम प्यार ना देवे, उसको महत्व ना देवे और पारिवारिक जीवन में कटुता भर गई हो, यानी कि कलह क्लेश इत्यादि, तो उसकी पत्नी को चाहिए कि वह होली का दहन के समय तीन गोमती चक्रों पर, गोमती चक्कर एक रत्न होता है, समुद्र में से निकलता है, गूगल में सर्च मार के देख सकते हैं गोमती चक्कर कौन सा होता है। ये कई प्रकार के होते हैं, लेकिन अच्छे क्वालिटी के आपको लेने हैं और बहुत ही कम मूल्य पर, बहुत ही कम दामों पर मिल जाते हैं। गोमती चक्रों पर थोड़ा सा सिंदूर लगाकर तथा उस स्त्री का नाम लेकर जिसके साथ हो हों, उन्हें अग्नि में फेंक दें। गोमती चक्रों को अग्नि में यानी होलिका में फेंक दें, जिसके चक्कर में पति पड़ गया हो। इससे पति का शीघ्र ही उस स्त्री से पीछा छूट जाएगा। ये टोटका कई बहनों ने किया है, तो बहुत सी बहनों को 101% रिजल्ट प्राप्त हुआ है। 101% का मतलब है कि उन्होंने किया श्रद्धा से, उनका पति उन स्त्रियों से छूट गया। अब डिपेंड करता है आपका पति कितना किसके जाल में फंसा हुआ है, कुछ ही समय से है या किसी ने, किसी स्त्री ने उस पर कुछ करवा रखा है या खुद ही किसी के चक्कर में जानबूझकर पड़ा हुआ है, सब डिपेंड करता है। लेकिन कुछ भी ज़्यादा देर नहीं हुई, इस उपाय को कीजिए, बहुत आपको फ़ायदा मिलेगा। फिर भी अन्य कुछ कसर रह जाए तो आप कमेंट करके पूछ सकती हैं, कोई बात समझ ना आए तो भी पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करके ना शेयर जरूर करें, आपकी वजह से दूसरों को भला होगा जो भी इस टोटके को करेगा आपकी वजह से। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। अगली बहुत जल्द वीडियो लेके आ रहे हैं सरल टोटकों के साथ, उपाय के साथ। आप बताइए आपको किस उपाय की वीडियो चाहिए, बहुत जल्दी बनाएंगे। धन्यवाद। भगवान आप पर कृपा बनाए रखे।